बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आज है तारीख 25 अप्रैल 2022, दिन है सोमवार। आप देख रहे हैं YouTube channel NewsConnection Saudi Arabia. मैं हूं रहमत अली, लेकर हाजिर हूं आज का नया अपडेट आपके लिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अब से कुछ दिन पहले हज मंत्रालय ने ये घोषणा किया था, सभी देशों को एक निश्चित मात्रा में कोटा दिया जाएगा और विदेशी हज यात्रियों को ज़्यादा मौका दिया जाएगा। अतः हज मंत्रालय ने इस इसकी घोषणा कर दी है। इस फाइनल लिस्ट में जानते हैं आपके देश को कितना कोटा दिया गया है। हज और उमराह मंत्रालय ने 2022 के लिए दुनिया भर के सभी देशों के हाजियों को कोटा की मंजूरी दे दी है, जिसमें एक हज़ार मुस्लिम एक हज़ार मुस्लिम मुस्लिम में एक मुस्लिम को हज करने की मंजूरी मिली है। दुनिया के सबसे अधिक मुस्लिम आबादी वाले देश इंडोनेशिया को इस कोटा में सबसे पहले स्थान पे जगह दी गई है। दूसरे स्थान पे पाकिस्तान और तीसरे स्थान पे भारत है और चौथे स्थान पे बांग्लादेश और सबसे आखिरी और निचले पायदान पे अंगोला देश है। अब जानते हैं किस देश में कितना कोटा दिया गया है। इस लिस्ट में पहला स्थान पाने वाले इंडोनेशिया को एक लाख इक्यावन कोटा दिया गया, पाकिस्तान को इक्यासी हज़ार और भारत को उनासी हज़ार दो सौ सैंतीस और बांग्लादेश को सत्तावन हज़ार पाँच सौ पचासी कोटा दिया गया। बांग्लादेश इस कोटे में चौथे स्थान पे है। हज और उमराह मंत्रालय ने अब से कुछ दिन पहले यह घोषणा की थी कि इस बार कुल 10 लाख हाजी हज कर सकेंगे, जिसमें पचासी प्रतिशत हाजी विदेशी और 15 प्रतिशत हाजी घरेलू यानी सऊदी में रहने वाले हाजी होंगे। तो इस प्रकार कुल मिलाकर साढ़े आठ लाख हाजी लोग बाहर से आएंगे और डेढ़ लाख अपने सऊदी के हाजी घरेलू हाजी होंगे।
आपकी यह भी आपको यह भी याद दिला दे, जो लोग इस बार हज करने आएंगे उनकी आयु पैंसठ साल से कम होना चाहिए और कोरोना का दोनों डोज कंप्लीट होना चाहिए। आने से पहले बहत्तर घंटा पहले का नेगेटिव पीसीआर टेस्ट भी पास रखना होगा।
तो उम्मीद करते हैं ये नया अपडेट आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दे, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे और नए अपडेट जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।